भारत 11 साल बाद एक आईसीसी ट्रॉफी और 13 साल बाद किसी भी फॉर्मेट में विश्व चैंपियन बनने में कामयाब रहा है। रोहित शर्मा की कप्तानी में जब टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका को बारबाडोस में एक रोमांचक फाइनल मैच में सात रनों से हराकर टी ट्वेंटी विश्व कप जीता तो कई सालों का इंतजार खत्म हुआ। इसके साथ ही घर में 2023 का ओडीआई विश्व कप हारने का दुख भी थोड़ा कम हुआ। विश्व चैंपियन बनने के बाद महेंद्र सिंह धोनी, जिनकी कप्तानी में इंडिया ने 2011 में one day world cup championship जीती थी, ने अपना इंस्टाग्राम पोस्ट पर टीम को बधाई दी। आइए देखते हैं उन्होंने क्या लिखा। पाकिस्तान के भूतपूर्व तेज गेंदबाज Shoaib Akhtar ने भी भारतीय क्रिकेट टीम को सराहा और कॉन्ग्रेचुलेट किया।
Rohit Sharma has made it. क्या बात की जाए emotions are really high for India because Ahmedabad में हारे थे और मैं बार बार ये कह रहा था इंडिया डिजर्व करता था ना सिर्फ वो टूर्नामेंट जीतना बल्कि ये भी। और हिंदुस्तान को बहुत बहुत मुबारक हो because बहुत अच्छा खेले बहुत अच्छा खेले अनडिफीटेड टिल the finals और जिस तरह Rohit Sharma was down on the ground crying it says it all कि what it means to him और जो उनसे गलती हुई थी अहमदाबाद में वो आज उन्होंने पूरी।
रोहित और विराट ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के साथ ही इस फॉर्मेट से संन्यास भी ले लिया, लेकिन अपने आखिरी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टूर्नामेंट में इन दोनों दिग्गजों ने अपना सबसे बड़ा सपना भी पूरा कर लिया। रोहित के लिए यह दूसरा T twenty world cup trophy है, लेकिन विराट का यह एकमात्र कप है। रोहित 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम का हिस्सा थे और कोहली 2011 वनडे वर्ल्ड कप जीत चुके हैं। दोनों दिग्गजों के एक साथ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से संन्यास लेने से एक बड़ा भारी स्थान रिक्त हो गया है, लेकिन उन्होंने कहा कि अब नए खिलाड़ियों को मौका मिलना चाहिए और उन्होंने अपना सपना पूरा कर लिया है। इसके साथ ही दोनों ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इस फॉर्मेट को अलविदा कह दिया।